हर्याना सरकार जीरो टॉलरेंस की नीती के साथ काम कर रही है भष्ट और रिश्वत खोर अधिकारियों पर एक्शन लेने के लिए ACB की टीम एक्शन मोर में नजर आ रही है मामलाब पानिपत का है जीएस्टे विभाग की टीम ने पानिपत के एक लगू दियोग पर छापे मारे के दोरान हर्याना में जीएस्टे सुप्रिडेंट और सीए को साढ़े दस लाग की रिश्वत लेते गिरफतार किया है दोनों ने उदियोग पती से जीएस्टे जुर्माना दबाने के लिए 12 लाख रुपे की रिश्वत की मांगती थी करनाल में तेनाथ ACB के इंस्पेक्टर सचिन ने बताया कि दोनों के खिलाफ करनाल ACB ओफिस में केस दर्ज कर लिया गया है CA जो पंकज खुराना है उनको बुलाया और उनके मारफत उन्होंने तीन लाख रुपे तो मोके पर ले लिए उन्होंने कंप्लेनेट ने जैसे उनको थोड़ा सा रिक्वेस्ट की कि सर मेरे पास तो इतने पैसे नहीं है जितना डिमांड की जा रही है तो फिर उन्होंने कहा कि नहीं बहिया जो हमने बारा लाख रुपे की पैस सेटल डाउन हुए तो वो सारे के सारे आपको देने पड़ेंगे तीन लाख रुपे मोके से ले जाने के बाद इन्होंने जो कल इनको बुलाया हुआ था बाकी की जो पेमेट थी उसके लिए तो इन्होंने जाके मजबूरी वश्ट यही कहा कि सर मेरे पास तो साथ ही है और फिर जो एक्यूजड है इन्होंने कहा भी यह नो लाख रुपे दो देने पड़ेंगे अब कंप्लेनेट हो गया तंग तो उसके बाद उन्होंने विजलेंस को शिकायत दी जिसमें साथ लाख रुपे के साथ रेड हैंडिड जो हमारे सीये हैं पंकज खुराना क्योंकि टाउट का काम यही कर रहे थे इस प्रकरण में उनको अरेस्ट किया गया उसके बाद जब अगले प्रेमराज मीना हैं उनको पूश्ताच के लिए बुलाया गया और जब उनके खिलाब सबूत गुजरे तो उनको भी अरेस्ट किया गया और जो पहले लिए हुए तीन लाक रुपे थे उसके वो तो रिकवर कर ली गये उसके अलावा एक पचास अजार रुपे और मिले हैं उनसे जिसके बारे में अभी तब 30 जारी है चार्टिड अकाउंट पंकज घुराना और ज्यस्टी विभाग के अधिकारी प्रेमराज मीना के खिलाब मामला दर्जकर अदालत में पेश किया जाएगा दोनों से इस मामले पर पूच्टाच की जाएगी इस मामले में सलिप्त होंगे उन्हें भी गिरफतार किया जाएगा। सुर्या समाचार के लिए पानीपत से सुमित भादवाज की रिपोर्ट।